हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So यहाँ पर ssc की तरफ से बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ आप सभी कैंडिडेट के लिए जो भी ssc gd constable new vacancy का वेट कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर 2024 ssc gd 2024 के बारे में ऑफिशियल अपडेट आ गया है, नोटिस आ गया है 2024 की ssc gd भर्ती को लेकर के। काफ़ी कैंडिडेट ये जो भर्ती है इसका वेट कर रहे थे। अभी ssc gd का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसीज आई थी, आप सभी जानते हैं। पहले जो वैकेंसी आई हुई थी उनको टू टाइम्स इंक्रीज किया गया था, तो बहुत अच्छी वैकेंसी आई थी। और ये वैकेंसी जो आने वाली है 2024 में ssc gd की, इसको भी देख करके लगता है कि ऐसी ही बड़ी भर्ती आपको एक बार फिर से देखने को मिलेगी ssc gd constable के लिए। ssc gd constable की जो पोस्ट होती है ये टेंथ पास कैंडिडेट के लिए होती है, तो टेंथ पास कैंडिडेट के लिए बहुत ही अच्छा मौका है एंड बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। बहुत से कैंडिडेट ऑल इंडिया से इसमें अप्लाई करते हैं। टेंथ पास कैंडिडेट स्पेशली जो ssc gd की भर्ती होती है इसका वेट करते हैं। तो यहाँ एक तो अभी नोटिस रिलीज हो गया था, उसके एग्जामिनेशन भी हो गए। सेकंड नोटिस का वेट कर रहे थे, काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि न्यू नोटिस रिलीज हुआ है, न्यू जो uh, 2024 की ssc gd constable की भर्ती है, क्या इसका नोटिस आ गया है, कब तक आने वाला है, फॉर्म कब आएगा एंड इसका एग्जामिनेशन डेट क्या रहेगी, सारा सब कुछ मैं आपको इस video में बताऊंगी। एंड ssc gd के लिए अगर आप वेट कर रहे हैं तो अभी से आप तैयार हो जाइए, क्योंकि बहुत ही जल्द अब इसका नोटिस रिलीज होने वाला है नवंबर में। अभी आप सितंबर मंथ चल रहा है, October and November, after two month आपको इसका notification देखने को मिल जाएगा, न्यू notification 2024 के लिए, और उसमें भी आपको बड़ी भर्ती देखने को मिलेगी। तो जो भी कैंडिडेट टेंथ पास हैं, क्योंकि इसमें मेल फीमेल सभी कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं, तो जो भी कैंडिडेट टेंथ पास आउट हैं या टेंथ लेवल की जॉब सर्च कर रहे हैं, अभी से आप अपनी प्रिपरेशन में लग जाइए, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा रहता है। लेकिन एक बेनिफिट इसका ये भी रहता है कि ये जो भर्ती है इसका जो कट ऑफ रहता है वो स्टेट वाइज रहता है। ओके, सो चलिए अभी मैं आपको इसका ऑफिशियल नोटिस, क्योंकि काफ़ी वीडियोस अपलोड हो रहे थे, आप सभी के भी कमेंट्स आ रहे थे कि ऑफिशियल अपडेट या ऑफिशियल नोटिस आप हमें बता दीजिए कि कहाँ पर ये मैसेज या नोटिस आया हुआ है। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले तो आपको नोटिस दिखा देती हूँ, जो कैलेंडर है अपडेट कर दिया गया है, तो कैलेंडर आपको बताती हूँ, उसमें examination date, form form date सब कुछ आपको बताती हूँ। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि ऑफिशियल साइट पर आप कैसे चेकआउट कर सकते हैं। ओके, चलिए देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मैंने ssc का जो कैलेंडर है, एग्जामिनेशन कैलेंडर, उसको यहाँ पर ओपन किया हुआ है। आप देखेंगे 2023-24, ठीक है। ssc ने हाल ही में ये जो कैलेंडर है अपडेट कर दिया गया है। पहले जो आप कैलेंडर देख रहे हैं उसमें ssc gd 2024, यानी अगर हम बात करें तो सितंबर, अक्टूबर, अक्टूबर मंथ के बाद में सारी ही डिपार्टमेंटल वैकेंसीज की डेट आई हुई थी। कोई भी फ्रेशर vacancy नहीं थी, फ्रेशर कैंडिडेट के लिए vacancy नहीं थी अक्टूबर मंथ तक। अक्टूबर मंथ में आपकी एक फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भर्ती आने वाली है। उसके बाद से कोई भी ऐसी भर्ती नहीं थी जिसमें फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल हो, प्रीवियस जो कैलेंडर था उसके अकॉर्डिंगली। लेकिन यहाँ पर ये जो कैलेंडर अपडेट किया गया है, अब हम इस कैलेंडर में देखें अगर, तो आप यहाँ पर देखेंगे सबसे नीचे जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ सबसे लास्ट में मिलेगा, क्योंकि मैंने आपको जैसा कि बताया कि जो प्रीवियस कैलेंडर था अक्टूबर मंथ के बाद जितने भी डेट थी वो सभी डिपार्टमेंटल डेट थी, एग्जामिनेशन की डेट थी। अब यहाँ पर जो अपडेट किया गया है वो जीडी कांस्टेबल को लेकर के अपडेट कर दिया गया है कि जीडी कांस्टेबल की भर्ती इसी साल आने वाली है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं constable GD in central armed police forces, NIA, SSF and rifleman GD in Assam rifles examination 2024, जो कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है। इसका जो notification है 24 नवंबर को नोटिस इसका ssc की वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू कैलेंडर। हो सकता है थोड़ा डिले हो जाए क्योंकि आप सभी जानते ही हैं ssc के जो notification है कभी-कभी डिले हो जाते हैं। तो वैसे इसकी जो डेट है 24 नवंबर है, दो महीने के बाद आपका ssc gd new भर्ती आने वाली है। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 28 दिसंबर रहेगी, 28 दिसंबर तक आप इसमें अप्लाई करेंगे। जो एग्ज़ाम आपका होगा ssc gd का वो फरवरी मार्च 2024, ठीक है, फरवरी मार्च में आपका एग्जामिनेशन रहेगा। तो अभी से आपको इसकी डेट वगैरह एग्जामिनेशन वगैरह के बारे में जानकारी हो गई है, तो अभी से तैयारी कीजिए क्योंकि बहुत कंपटीशन रहता है, काफ़ी बहुत सी संख्या में जो कैंडिडेट हैं फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो आपको भी अपनी तैयारी। अब इसमें फिजिकल रिक्वायरमेंट भी रहती है, बेसिक सा तो इसमें क्वालिफिकेशन है जो टेंथ लेवल की रहती है, टेंथ बेस पर आप इसमें अप्लाई करते हैं, लेकिन फिजिकल रिक्वायरमेंट भी रहती है, हाइट वगैरह चेक करना होता है। तो अभी मैं आपको ब्रीफली वो भी बताऊंगी, हाइट क्या रिक्वायरमेंट रहती है, किस तरह से फिजिकल वगैरह रहेगा, अभी आपको शॉर्टली बताऊंगी। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं, जो कैंडिडेट इसका नोटिस नहीं देख पा रहे हैं या जो कैलेंडर नहीं देख पा रहे हैं, आपको कैसे देखना होगा ऑफिशियल साइट पर। तो देखिए अभी मैं यहाँ के ऑफिशियल साइट पर हूँ। ऑफिशियल साइट पर जब आप जाएंगे तो आप सभी जानते हैं ssc की वेबसाइट तो आप सभी ने ओपन की होगी, सभी बहुत ही अच्छे से जानते होंगे ssc की साइट को। यहाँ साइड में जो एग्जामिनेशन कैलेंडर रहता है, यहाँ से हम एग्जामिनेशन कैलेंडर को डाउनलोड करते हैं। जो भी एग्जामिनेशन ssc के द्वारा कंडक्ट कराए जाते हैं उनका कैलेंडर यहाँ पर साल भर का दिया रहता है कि किस डेट में कौन सा एग्जामिनेशन होने वाला है। ओके, अब यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं तो ये जो कैलेंडर यहाँ पर आ रहा है वो प्रीवियस कैलेंडर आ रहा है। अभी आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो कैलेंडर आपका ओपन होगा ये प्रीवियस कैलेंडर ओपन हो रहा है, ठीक है, जिसमें कि ssc gd भर्ती 2024 के बारे में नहीं बताया गया है। देखिए यहाँ पर ये जो कैलेंडर, जैसा कि मैंने आपको बताया था, अक्टूबर मंथ तक इसमें बताया गया है फ्रेशर के लिए vacancy आएंगी अक्टूबर, ये multitasking civilian Delhi police examination, ये आपके अक्टूबर, अक्टूबर के बाद आप जि-, जितना भी देखेंगे limited departmental competition, limited departmental competition, ये देखिए सारे ही, अ, डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन की है। अब यहाँ पर आपको 21 दिख रहा है, 21 तक ही यहाँ पर दिया गया है और यहाँ कोई भी जीडी एग्जामिनेशन के बारे में नहीं बताया गया है, ठीक है। ये जो, अ, कैलेंडर है ये 19 मई 2023 को, अ, अपडेट हुआ था। अब इसका जो न्यू कैलेंडर है वो हम देखेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर कैलेंडर पर नहीं जाना है, आप यहाँ पर देखेंगे कैंडिडेट कॉर्नर। कैंडिडेट कॉर्नर पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये जो थर्ड नंबर का आप देख रहे हैं एग्जामिनेशन कैलेंडर, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ओके, जब आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ओपन हो गया tentative schedule of examination. Tentative schedule examination पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो कैलेंडर होगा ये अपडेटेड कैलेंडर है जो कि यहाँ पर अपडेट किया गया है 30 अगस्त 2023 को। और यहाँ पर देखिए 22, उसमें 21 तक ही था, ये 22 लास्ट में ऐड कर दिया गया है ssc gd 2024 का, जो कि अभी मैंने आपको इसके बारे में डिटेल दे ही दी है। तो इस तरह से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पर ssc gd के लिए अप्लाई करते हैं तो एज क्राइटेरिया 18 से 23 साल रहता है और जिस ईयर में आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी फर्स्ट जनवरी से आपकी एज देखी जाती है। तो 18 से 23 साल एज लिमिट यहाँ पर रहती है। जनरल कैंडिडेट के लिए रिजर्व कैटेगरीज को रिलैक्सेशन मिल जाता है। अब इसमें जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है इसमें आपके 80 क्वेश्चंस रहेंगे, 2 मार्क्स का ईच क्वेश्चंस। एंड यहाँ पर general intelligence and reasoning, general knowledge and general awareness, elementary math, uh, mathematics, English and Hindi, सभी से 20-20 क्वेश्चंस आएंगे, 40-40 मार्क्स के, 60 मिनट की टाइमिंग इसमें रहेगी। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहते हैं, हिंदी और इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप दे सकते हैं। निगेटिव मार्किंग भी रहती है 0.50 मार्क्स से। अब यहाँ पर हम देखेंगे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। तो इसमें मेल कैंडिडेट के लिए 5 किलोमीटर 24 मिनट में रनिंग करनी होती है एंड वहीं 1.6 kilometre in six and half minutes में। इसके बाद है, अ, फीमेल कैंडिडेट के लिए 1.6 kilometre in eight and half minutes यानी साढ़े आठ मिनट में, 800 मीटर 4 मिनट में। अब ये आपका जो रिमार्क है ये आपके, अ, लद्दाख जोन वगैरह, अ, for candidate other than, uh, belonging to Ladakh, और ये जो रहेगा ये for candidate of Ladakh zone के लिए, ठीक है।
फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, तो इसमें मेल कैंडिडेट के लिए हाइट 170 सेंटीमीटर होती है, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रिक्वायर्ड होती है। एंड जो रिजर्व कैटेगरी से हैं उनका चार्ट यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ वीडियो पॉज करके देख सकते हैं आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपके लिए क्या हाइट यहाँ पर रहेगी। एंड यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट 80 सेंटीमीटर एंड एक्सपेंशन के साथ 5 सेंटीमीटर यानी कि 85 सेंटीमीटर। यहाँ पर भी, अ, रिजर्व कैंडिडेट जो रहते हैं उनको थोड़ा रिलैक्सेशन मिल जाता है। सो फाइनली यहाँ पर ssc gd भर्ती 2024 का ऑफिशियल नोटिस यानी कैलेंडर आपने देख लिया, अपडेटेड कैलेंडर है, new vacancy है 10th पास कैंडिडेट के लिए, फॉर्म डेट, exam date सारा सब कुछ हमने देख लिया है। फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या रहेगी वो भी मैंने आपको बता दिया है। एग्जाम में आपको क्या पूछा जाएगा, इसका syllabus क्या रहेगा, उस पर मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी मेरे second channel get more info YouTube channel पर। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए और इसी तरह के वीडियोस अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस करके रखिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस का notification आपको टाइम से मिल सकेंगे। Thank you.